नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। महाराष्ट्र में चल रही सियासी उठक पटक के बीच आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी जो अपडेट है वो निकलकर सामने आ रही है और ये अपडेट ये है कि महाराष्ट्र के जो अभी फिलहाल जो जो राज्यपाल हैं बी एस कोश्यारी, उनके द्वारा कालिदास कोलंबकर या फिर राधाकृष्ण विखे पाटिल को प्रॉम्प्टर जो स्पीकर है वो नियुक्त किया जा सकता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। तो ये जो दो नाम है ये निकलकर सामने आ रहे हैं और कहीं ना कहीं अगर इस से ये भी बात समझ आ रही है कि फ्लोर टेस्ट की जो तैयारी है वो इस वक्त जोरों शोरों पर किया जा रहा है। इससे जुड़ी हुई एक और अपडेट जो है वो ये है कि विधानसभा में फ्लोर टेस्ट की मांग को लेकर निर्दलीय जो विधायक है वो महाराष्ट्र के राज्यपाल को पत्र लिखने वाले हैं और राज्यपाल जो है वो प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करेंगे क्योंकि BJP को डेप्यूटी स्पीकर पर भरोसा नहीं है। तो ये जो है इस वक्त हालात है जिस फ्लोर टेस्ट से बचने की कोशिश कर रही थी maha vikas aghadi सरकार। कल भी Supreme Court के सामने ये दलील दी गई थी कि जब तक मामला सुलझ ना जाए, फैसला सामने ना आ जाए, तब तक के लिए फ्लोर टेस्ट जो है वो नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि फ्लोर टेस्ट की तैयारी अब जो है लगातार देखने के लिए मिल रही है। साथ ही साथ आपको बता दें कि महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने महाराष्ट्र सरकार को भी पत्र लिखा, जब एलओपी प्रवीण जो है दारेकर ने जल्दीबाजी में निर्णय लेने और जल्दीबाजी में जीआर जारी किए जाने की शिकायत की थी। राज्यपाल ने स्पष्टीकरण इस पूरे मामले में मांगा है क्योंकि महाराष्ट्र के राज्यपाल ने uddhav thackeray से पिछले हफ्ते जल्दीबाजी में साफ किए गए 300 प्लस जीआर के बारे में सवाल जो है किया है। कथित तौर पर एक निर्णय जो है आरे की एक हिस्से को निजी खिलाड़ी को बेचने की भी थी। तो समझ सकते हैं कि एक के बाद एक जो है बड़े जो है आप देख सकते हैं कि फैसले लिए जा रहे हैं। जिस तरीके से महाराष्ट्र में इस वक्त पॉलिटिकल सिचुएशन है उसे देखते हुए कई सारे जो है बड़े फैसले पारित किए जा रहे हैं, जिसके बाद राज्यपाल जो है उनसे सवाल पूछते हुए नजर आए हैं। महाराष्ट्र में जारी सियासी घमासान के बीच अब राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी की एंट्री हो गई है। दरअसल महाराष्ट्र विधानसभा में नेता विपक्ष प्रवीण जो है दरेकर ने चिट्ठी लिखकर uddhav thackeray की शिकायत राज्यपाल से की और इस शिकायत में यह आरोप लगाया गया कि उद्धव सरकार ने अल्पमत में होने के बाद अंधाधुंध फैसले किए और सैकड़ों करोड़ रुपए जो है जारी करने का आदेश दिया। इस पर एक्शन लेते हुए राज्यपाल ने राज्य के मुख्य सचिव को पत्र लिखकर 22 से 24 जून तक राज्य सरकार द्वारा जारी सभी सरकारी प्रस्तावों यानी जीआर और परिपत्रों की पूरी जानकारी देने के लिए कहा है। और इसी बीच आपको बता दें कि जो मंगलवार का दिन रहा वो काफी ज्यादा अहम साबित हो रहा है और अहम साबित हो भी सकता है क्योंकि बागी विधायकों को अयोग्यता के मुद्दे पर Supreme Court से बड़ी राहत मिलने के बाद अब एकनाथ शिंदे गुट सरकार गठन की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। खबर है कि शिंदे गुट जल्दी राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मिलकर फ्लोर टेस्ट की मांग करेंगे। शिंदे गुट जो है वो भाजपा में शामिल नहीं होगा, ना ही नई पार्टी बनाएगा, बल्कि असली शिवसेना होने का वो दावा कर रहे हैं और यही दावा करते नजर आएंगे। ताजा खबर यह भी है कि उद्धव ठाकरे गुट का एक और विधायक टूटकर Guwahati पहुंच रहा है, जहां सभी बागी विधायक ठहरे हुए हैं। माना यह भी जा रहा है कि बागी विधायक हफ्ते भर में Mumbai लौट सकते हैं। वहीं भाजपा ने अब तक वेट एंड वॉच की पॉलिसी जो है वो अपनाई हुई है। शिंदे गुट की शिवसेना के साथ भाजपा की सरकार और भाजपा को लेकर कहा जा रहा है कि वह शिंदे गुट की शिवसेना को मान्यता देकर उसके साथ सरकार बना सकती है। ऐसे में इस स्थिति में devendra fadnavis मुख्यमंत्री, एकनाथ शिंदे उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं और भाजपा खेमे में लगातार बैठकें हो रही है। पार्टी में अपने विधायकों को तैयार रहने के लिए भी कहा है। इससे पहले जो है एक और बैठक हुई थी सोमवार को। भाजपा नेता सुधीर मुनगंटीवार ने बताया कि भाजपा कोर कमेटी में बैठक हुई। Supreme Court के आदेश के बाद राज्य की राजनीतिक स्थिति का आकलन और चर्चा की गई और एकनाथ शिंदे ने कहा कि उनका गुट मूल शिवसेना है, इस पर भी चर्चा की गई। उन्होंने कहा कि हमने चर्चा की कि हमें भविष्य में क्या भूमिका निभानी चाहिए, महाराष्ट्र की जनता की भलाई को ध्यान में रखते हुए क्या कुछ फैसला जो है वो हमें लेना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त काफी ज्यादा सियासी हलचल जो है वो महाराष्ट्र में देखने के लिए मिल रही है और महाराष्ट्र में सियासी हलचल के बीच में बड़े-बड़े जो फैसले हैं वो भी पारित किए जा रहे हैं। जिन फैसलों की शिकायत की गई तो अब राज्यपाल की एंट्री हो चुकी है और राज्यपाल भी अब उद्धव ठाकरे से इन अंधाधुंध फैसले जो पारित किए गए हैं उस पर स्पष्टीकरण मांगते नजर आ रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि महाराष्ट्र में जो है शिवसेना की तरफ से जो वकील थे उस वक्त कामत जो थे, कामत ने Supreme Court के सामने बार-बार जो है ये दलील दी, अपील भी की कि फ्लोर टेस्ट ना किया जाए। उन्हें एक डर था फ्लोर टेस्ट का। उन्होंने ये कहा Supreme Court के सामने कि जब तक इस पूरे मामले पर, क्योंकि 16 जो शिंदे गुट के जो विधायक थे उनकी उन्हें अयोग्य घोषित करने को लेकर Supreme Court गए थे। Supreme Court में उन्होंने ये दावा किया गया था कि इन्हें जो है अयोग्य घोषित करने से पहले जो एक वक्त दिया जाता है, बिल्कुल भी वक्त इन्हें नहीं दिया गया, 14 डेज का वक्त मिलता है। जल्दीबाजी में जो है ये फैसले किए जा रहे हैं। Supreme Court ने जो है राहत देते हुए सभी जो शिंदे गुट के विधायक थे उन्हें अब 12 जुलाई तक का वक्त दे दिया है और उनसे कई सारे सवाल मांगे हैं, साथ ही अपनी चीजें जो है उसे स्पष्ट करने के लिए कहा है। और इसी बीच जो है जो अभी ने देखा कि Supreme Court के तरफ से जिस तरीके का ये चाह रहे थे अयोग्य घोषित नहीं हुआ और अभी भी शिंदे के पास 2/3 मेजोरिटी है, तो ये बात साफ थी कि शिंदे जो है फ्लोर टेस्ट करेंगे और फ्लोर टेस्ट में महाराष्ट्र की जो अभी maha vikas aghadi सरकार है वो टूट जाएगी, क्योंकि उनके पास मेजोरिटी आज के वक्त में नहीं है। इसको ध्यान में रखते हुए जो एक फैसला जो है वो किया गया और ये फैसला काफी ज्यादा अहम साबित होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं अब शिंदे गुट जो है लगातार अब फ्लोर टेस्ट की तैयारी में जुट चुका है। अब शिंदे गुट जो है वो फ्लोर टेस्ट की तैयारी जो है कर रहा है और निर्दलीय जितने भी विधायक हैं अब वो गवर्नर के पास जाने वाले हैं और फ्लोर टेस्ट की मांग जो है वो करने वाले हैं, क्योंकि शिंदे के पास वो मैजिकल आंकड़ा आज के वक्त है जो कि उनके ऊपर फिर कोई भी नियम कानून लागू करने से जो है उन्हें अलग रखता है। तो ऐसे में सरकार जो है वो अपने आप को शिवसेना जो है असली शिवसेना क्लेम कर रहे हैं, जो पार्टी की सिंबल है उसे भी अपनी अपनी बता रहे हैं। तो ये जो है ये कानूनी लड़ाई, सड़क पर लड़ाई हर जगह जो है देखने के लिए मिल रही है। इसी बीच अब जिस तरीके से कोश्यारी जी की तबीयत जो है नासाज चल रही थी, कोरोना से ग्रसित थे, उसके बाद फिर हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गए, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि राज्यपाल बी एस कोश्यारी द्वारा कालिदास कोलंबकर या फिर राधाकृष्ण विखे पाटिल को प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जा सकता है। तो अगर इन्हें नियुक्ति की इतनी अगर जल्दी है, दो नाम निकलकर सामने आ रहे हैं, यानी पूरी आप देख सकते हैं कि साफ तौर पर ये अगर देखने के लिए कहे तो ये फ्लोर टेस्ट की तैयारी चल रही है। विधानसभा के फ्लोर टेस्ट की मांग को लेकर निर्दलीय विधायक महाराष्ट्र के राज्यपाल को भी पत्र लिखने वाले हैं। राज्यपाल जो है प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करने, क्योंकि BJP को डेप्यूटी स्पीकर पर भरोसा नहीं है और Supreme Court में भी फैसले में यही कहा गया कि डेप्यूटी स्पीकर किस तरीके से फैसले ले सकते हैं और अपने मामले में जज बन सकते हैं, क्योंकि डेप्यूटी स्पीकर की जब खुद ही उनका जो पोजीशन है वो संदिग्ध है, तो ऐसे में वो फैसले नहीं ले सकते हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए जो है उन्होंने फैसला किया था डेप्यूटी स्पीकर चूंकि अब फैसले लेने के पोजीशन में नहीं है तो राज्यपाल को पत्र लिखा जा रहा है और जिस तरीके से आगे फ्लोर टेस्ट किया जा सके उसे लेकर तैयारी की जा रही है। इसी बीच महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने महाराष्ट्र सरकार को पत्र भी लिखा है और जब एलओपी प्रवीण दादेरकर ने जल्दीबाजी में निर्णय लेने और जल्दीबाजी में जीआर जारी किए जाने की शिकायत की है तो राज्यपाल ने इस शिकायत पर उद्धव सरकार से, उद्धव ठाकरे से स्पष्टीकरण मांगा है। महाराष्ट्र के राज्यपाल ने उद्धव ठाकरे से पिछले हफ्ते जल्दीबाजी में किए गए फैसले और 300 प्लस जीआर के बारे में सवाल किया है। कथित तौर पर एक निर्णय जो उनका था वो ये था कि आरे की एक हिस्से को निजी खिलाड़ी को बेच दे, यानी जल्दीबाजी में एक के बाद एक फैसले लिए जा रहे हैं, करोड़ों के जो है प्रोजेक्ट जो है पास किए जा रहे हैं। इसके पीछे का आखिर कारण क्या है, इसे लेकर स्पष्टीकरण राज्यपाल की तरफ से उद्धव ठाकरे से मांगा जा रहा है। ऐसे में हमने जो है ये मामला आपको बड़े विस्तार से बताया। शुरुआत में हमने आपको बताया कि किस तरीके से अब राज्यपाल जो है दो जो अलग नाम निकलकर सामने आ रहे हैं, राधाकृष्ण विखे पाटिल और साथ ही साथ कालिदास कोलंबकर को जो है जो है आपको बता दें कि प्रोटेम स्पीकर जो है वो बनाने की कवायद कर रहे हैं, बनाया जा सकता है, इन दोनों में से किसी एक को बनाया जा सकता है, इनके नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। दूसरी तरफ जो निर्दलीय विधायक हैं वो अब जो है फ्लोर टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और फ्लोर टेस्ट की मांग को लेकर जो है जो राज्यपाल है उनको पत्र लिखने वाले हैं और सभी की निगाहें जो है इस वक्त राज्यपाल के फैसले पर टिकी रहेगी कि राज्यपाल क्या फैसला लेते हैं। अगर राज्यपाल फ्लोर टेस्ट की मंजूरी दे देते हैं और फ्लोर टेस्ट होता है तो महाराष्ट्र की ये सरकार टूट जाएगी, यानी महाराष्ट्र की maha vikas aghadi की सरकार टूट जाएगी।
शिंदे के पास टू थर्ड मेजोरिटी है, तो ऐसे में राज्यपाल के फैसले पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। और इसी बीच जिस तरीके से दांडेकर द्वारा उद्धव सरकार की कंप्लेन की गई कि जल्दीबाजी में जो है कई सारे फैसले उनकी तरफ से लिए जा रहे हैं, इसे लेकर भी राज्यपाल ने पत्र लिखकर उद्धव सरकार से स्पष्टीकरण मांगा है। क्या कुछ उद्धव, सर, uddhav thackeray की तरफ से स्पष्टीकरण दिया जाता है, जल्दी जल्दी जीआर जो पास किए जा रहे हैं, 300 प्लस जो जीआर पास किए गए हैं उसे लेकर भी क्या कुछ स्पष्टीकरण किया जाता है और किसे आने वाले वक्त में जो है नियुक्त किया जाएगा, ये तो आने वाले वक्त के साथ ही पता चलेगा। फिलहाल के लिए ये पूरा मुद्दा जो है आपको विस्तार से हमने बता दिया है और अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।